क्या आपकी दाड़ी मुच्छों में बालों की कमी है तो अपनाए ये घरे लो पाए। धारणाएं हैं कि धनी दाड़ी और मुच्छे मरदानगी की निशानी होती हैं लेकिन दोस्तों ऐसा बिलकुल गलत है दाड़ी और मुच्छों का होना या ना होना मरदानगी से इसका कोई लिना देना नहीं होता तो दोस्तों आईए जानते हैं कि क्या वजह है दाड़ी और मूचों के बालों के ना बढ़ने की नवशकार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Health and Fitness मंत्रा में जिसमें हम Health और Fitness से जुड़ी महत्वपून और रोचक जानकारियां आप तक सबसे पहले पहुँचाते हैं जो जानकारी आजकल की भाग तोड़ भरी जिंदगी में आप लोगों के लिए बेहत जरूरी है इसलिए हमारे चैनल को अभी सबस्क्राइब करें और इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें विटमिन हमारे शरीर के लिए बहुत ही जरूरी होते हैं जोजन में विटमिन B की कमी हो जाने से बाल की ग्रोथ रुख जाती है इसके साथ ही स्मोकिंग करने से भी घनी दाड़ी और मूचों का सपना पूरा नहीं हो पाता सिगरिट में मौजूद निकोटीन ब्लड सर्कुलेशन को कम कर देता है इस वज़े से स्मोकिंग से बाल गिरने की समस्या भी हो सकती है तो आईए जानते हैं कि क्या साथधानी बरतनी चाहिए ऐसे युवक जिनके शारिरिक बदलाव हो रहे हों उन्हें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि दाड़ी को किस तरह से शेव करना है अगर शुरू में ही ध्यान दिया जाए तो आसानी से कम दाड़ी और मूचों की समस्या को दूर किया जा सकता है अक्सर चेहरे की डेड स्किन दाड़ी और मूचों के बालों का दुश्मन बन जाती है ऐसे में समय समय पर dead skin cells को चहरे से हटा देना चाहिए घनी दाड़ी और मूचों के लिए shaving करना सबसे अच्छा उपाय हो सकता है इसके लिए सता हमें 2-3 बार shaving करनी चाहिए आपको ध्यान देना होगा कि shaving उल्टे blade से की जाए क्योंकि इसमें skin के कटने की संभावना बनी रहती है इसलिए ऐसा करते हुए बहुत ही सावधानी बरतनी होगी इसके साथ साथ protein युक्त भोजन को अपनी diet में शामिल करें भरपूर नींद लें और तनाव से बचें रोजाना 7-8 ग्लास पानी पीना चाहिए इसके साथ ही समय समय पर चेहरे की मसाज भी करनी चाहिए मसाज करने से blood circulation अच्छा होता है अब आईए जानते हैं कुछ घरे लूप आए जिससे आप दाड़ी और मूचों को घना कर सकते हैं दालचीनी को पीस कर powder बना लें इसमें नीमभू का रस मिलाकर इसका पेस्ट बना लें इस पेस्ट को चेहरे पर लगाएं थोड़ी देर तक रहने दे दालचीनी को सूखने पर साफ पानी से चेहरे को धो कर पोच लें ऐसा करने से चेहरे पर नमी लंबे समय तक बनी रहती है और चेहरा मुलायम हो जाता है दाड़ी मूच के बालों को बढ़ने में मदद मिलती है दोस्तों आवले का तेल लगाने से भी बालों को बढ़ाने में मदद मिलती है आवले के तेल के साथ में सरसों के पत्ते का पेस्ट बना कर चेहरे की मसाज की जाए तो इसका असर बढ़ जाता है साथ ही चेहरे की चमक भी बढ़ जाएगी तो दोस्तों ये थे कुछ आसान से उपाए जिससे आप अपनी दाड़ी और मूच के बालों को घना कर सकते हैं जुड़े रहे हमारे इस चैनल के साथ दोस्तों अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेर कीजिए अगर आप इस वीडियो से समबंधित कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखकर आप हमसे पूछ सकते हैं सब्सक्राइब करें हमारा चैनल हेल्थ एन फिटनेस मंत्रा में और बेल आइकन को दबाएं लेटिस्ट हेल्थ और फिटनेस से जुड़े वीडियो सब से पहले देखने के लिए